ए है अजीत कौर दी आतम कथा कूडा कबाडा दी आउडियो बुक दा सत्वा हिस्सा ते आवाज मानप्रीद सहोता दी. जे तुसी अजे पहले हिस्से तो लेके छेवे हिस्से तक नहीं सुनिया तम पहला ओ सुन लवो प्लेलिस्ट दा लिंक उपर दिता है उने क्लिक कर सक दे हो. सत्वा हिस्सा 84 दुजी मिसाल बहुत मगरों दी गाला है ए पहली सतंबर उनिसो सत्तर नू असी ग्रेटर कैलाश विच एक कार ले लिया टाई साल होस्टल विच रेंड तो बाद उनिसो अठाट विच होस्टल दे सामने अंक टेड कॉन्फरेंस ले बणी नवी बिल्डिंग विच होस्टल विच रेंड वालियां कुछ और तानू फ्लैट अलाट हो गए सन जिना जिना ने अर्जियां दितीयां सन ते अर्जियां दे पिछे-पिछे तुर दियां अपनियां जुतियां वी कसाईयां सन उदों उन्नू अंक टेड बिल्डिंग ही क्या जान्दा सी करजन रोड अपार्टमेंट्स ना काफी मगरों प्या मैं क्योंकि ओदों रूपी ट्रेड ना दा पर्चा शुरू कर लिया होया सी ते एजुकेशन डिपार्टमेंट तों अस्तीफा दे दितता होया सी एजुकेशन डिपार्टमेंट विच ही सी ते सरकारी स्कूल विच पढ़ों दी सी ते ओ फ्लैट सिर्फ सरकारी नौकरी वालयानू ही मिल सक दे सन दो कमरें दा बहुत नफीस फ्लैट पूरे फरनीचरनल सजया सजया आखर विदेशी महमाना लई बने सन ए फ्लैट ते हिंदोस्तान दी ए सुनेरी प्रंप्रा रही है के कारविच पामें पुख नंग होवे विदेशी कांफ्रंसा ते ते विदेशी महमाना ते इस तरह पैसा लुटाओ के उन्हानू चका चौन्द कर देओ पेलनू पैसे लुटाओ उन्हानू कैवियर खवाओ ते शैंपेन प्याओ ते फेर ठूठा लेके उन्हा देही सामने खड़े हो जाओ के हिंदोस्तान नू ओ विचारे घरीब मुलका ले बनाई अपनी दान दी टोकरी विच्चों मुठ कू खैरात उस ठूठे विच वी पादेन कैवियर दे ना ते शैंपेन ते सकॉच दे ना ते लिमोजीना विच किती सैर दे ना ते चांदनी रात विच वेखे ताज दे ना ते अपना जड़ा थोड़ा बहुत फरनीचर सी एक पलंग, एक दिवान जिदे थले पांडे रखे जांदे सान ते जिदे उत्ते सारा दिन बै के ट्रांसलेशन किती जांदी सी ते आर्टिकल लिखे जांदे सन ते रात्ती सुत्ता जांदा सी एक किताबां वाली अलमारी जड़ी मैं अपना डिजाइन दे के करतार पूरों बनवाई सी मिटी दे तेल दा ते बिजली दा चुला ओ सब मैं सर्वेंट क्वाटर विच रखवा देता ते क्वाटर एक टबर नू रैंड लई देता जिना दी कुडी मेरे फ्लैट दी सफाई कार दी सी जदों रोटी जोगे पैसे हों रोटी पका देंदी सी कपड़े तो देंदी सी वर्किंग गर्ल्स होस्टल वेच मैं सब तों पहलों दो-दो-सो केंडल पावर दे बल्ब खरीद के लाए सन क्योंके राज दे कर चाली केंडल पावर वाला बल्ब जगौन लई वी गाड़ा सुननियां पैंदीयां सन के बिजली दा बिल तेरे प्योने पर ना है कई-कई राता मैं करूं बाहर लगगे बिजली दे खंबे हेठा इंते हाना दे परचियां ते नंबर लान देयां तर्जमे कर देयां पढ़ देयां कटियां सन उन अंक्टेड फ्लैट विच आके मैं बैंक कोड़ों पुछया के तो अड़ी एक स्कीम एड़र्टाइज हो रही है के फ्रिज वास्ते, कार वास्ते, एर कंडिशनर वास्ते तुसी लोन दे रहे हो हाँ, लोन ता देन दे सन ओ पर लोन डिपेंड करदा सी तो अड़े एकाउंट ते जे एकाउंट ही फटीचर होवे ता लोन का दा पर बैंक ओफ इंडिया दी ओस कनाट प्लेस वाली ब्रांच विच ओधोन लाल बहादर शास्त्री दा छोटा पुत्तर सुनील जड़ा मगरों जाके यूपी विच मिनिस्टर बनेया की पता आजकल भी होवे मिनिस्टर बनेस्टर पर मेरा जड़ा भी वाकफ जा दोस्त मिनिस्टर शिनिस्टर बन जावे मैं उन्हों मुड़के कदे नहीं मिल दी क्योंके मिनिस्टर बनन तो बाद बंदा एही समझन लग पेंदाए कि जरूर इन्नु कोई काम होवेगा। सो सुनील उत्थे काम करदा सी। उन्ने में यह दो-चार कहाणियां नई कहाणियां विच ते धर्म युग विच पढ़ियां हुईयां सन। सो कदर करदा सी। मैंनु दीदी जी कहनदा सी। उन्ने लोन सेंक्शन करवा देता अपनी जमेवारी ते। सो पहली चीज जड़ी मैं बैंक कोड़ों करजा लेके खरीदी जिदियां किष्टां दो-तना सालां विच हौली-हौली कटियां जानियां सन। ओ सी एर कंडिशनर। शायद 5,000 दा आया सी होदों 1988 दियां गर्मियां दे शुरू विच। अजीब गाले न, रोटी वास्ते वी जड़े कोल पैसे नहीं सन हुन्दे। कई-कई देन में सिरफ दुद दी बोतल जड़ी 18 पैसे आंदी सी ते अधी डबल रोटी जड़ी 12 पैसे आंदी सी नाल गुजारा कर लेंदी सा। उनु सुजया वी ता एर कंडिशनर? एर कंडिशनर दी अयाशी? असल विच उननी दिनी मेंनू अकसर बुखार हो जाया करदा सी। लगदा सी जिमें तपदे पठ विच पुज रही होमा। सोच्या जे एर कंडिशनर होवेगा ता शायद बुखार विच भी कम करदी रह सकांगी। इस फकीरी चोले विच बड़ी शहाना तबियत पाईए दोस्तो। टाई साल इस फ्लैट विच रही। डॉली केंडी जोदों भी स्कूल दियां चुटियां विच कर आउंदियां उन्हानू शायद शिमले दे खुले महौल तो बाद एक आर बहुत चोटा लगदा। क्योंकि एक कमरे विच ता मेरा दफ्तर सी। स्टैनों, टाइपिस्ट, डि जिशन सिंग दी मेरबानी नाल मैनू उधे 8,000 रुपए मिल गए। इकठे 8,000 रुपए। मैं ते मलका विक्टोरिया बन गई। फटा फट ग्रेटर कैलाश विच एक कर ले लिया। तिन्ना महीने दा पेशगी किराया 3,000 ते 5,000 कर दा ठुक बनन वास्ते। पहली सितंब खुली रिसोई, सामने लॉन, गैरज, ते गैरज दे उत्ते सर्वेंट क्वाटर। पचासी। उसका अर्विच साड़ा ओ पंदरमा दिन सी, 15 सतंबर। कर दरजी बैठा होया सी परदे सियोण। उन्हे क्या ए कपडा रता काट गया ए, 6 मीटर होर लायाओ। मैं साउथ ए टेंशन तो कपडा खरीद के कोई एककू वजे वापस मोड़ाई। टाइपिस्ट हरकिशन ने क्या? एह होने दारजी दा फोन आया है के राज दी डेथ हो गई है। फोरन पटेल नगर पहुंच जाओ, दारजी देकार। पंच-सत मिन्ट दा समझ ही नहीं आई। के निडे दा कोई रिष्टेदार सी जिदा ना राज सी? शायद कोई पेरे दा होवेगा। जिस्तरा लहौर पेरे वाले दूर निडे दे रिष्टेदार कचेरियां दे मुकदमेयां वास्ते ते हस्पतालां तों द्वादारू कर्मान वास्ते ओंदे हुंदे सन, शायद वाले नाल मेनू अपने खावंद राजदा ना जोडंदा ता सुपना भी नी सी आ सकदा। जिदे खौफ नाल साड़े तर्ती अकाश्वी कंब दे सन। मरनवाला राज ओ राज नाई सी हो सकदा। मैं पटेल नगर पहुंची दार जी देकर ओ मैंनू यू डीक रहे सन। काफी परिशान सन। उनधियां अख्खा गुलाबी हो रियां सन। रो रहे सन दार जी। मैं हरानी नल सोच्या। किदेली रो रहे सन। उधेली जिदा साड़ियां जिन्दगियां विच है यी नई सी। उधेली जिदेली असी सारे चिरुक्णे मर्ख अप गए हो इसा। ते फेर मैंनू महसूस होया मेरियां अपनियां अख्खा विच वी कणियां लाथरियां सन। असी दो में पिछली गली विच्चों लंग के सडक टप के नाल वाले ब्लॉक दी पिछली गली विच्चों लंग दे विचकार ले मकान दे अंदर लंग गे। 86. ए ओही कार सी, जित्थे ओ रेंदी सी, जिदा ना मैं कदे जानन दी कोशिश नहीं सी कीती, जिदा चेरा मैं कदे नहीं सी देख्या सिवाए उन्ना तस्वीरां देजडियां राजने मैंनू करनाल मेरी व्यावाली रात वखाईयां सन। इससे करके दारजी अगे रोतों के दिल्ली आ गए सन, क्योंके करनाल वरगी छोटी थां ते ओ इस तरहां दो करावेच खिलर नहीं सन सकदे। वड़े शेरां दा सोखुन दाए के कोई आंट गवांट दी खबर खोज नहीं रखदा। विचारा डाक्टर, निरा देवताए, पर वोटी योधी ने विचारे दी जिंदगी नर्क कर दिती होईये। विचारा की करे? जित्थे किद्रे उन्नु दो कडियां सकून मिले, चला जान्दाए। पैंड बनाई होईये उन्ने, पैंड ही होई जड़ी विचारे नु रो चाप लेटिया होया सी। और ता उलर उलर के विखन दी कोशिश कर रही है सान के उधी वोटी, जड़ी विचारे नु पांच साल पहलों छड के किसे यार नाल पच गई सी, उन्न उधी लाश नु वेख के रोंदी है के नहीं? मैं अपने अथरू ड़कन दी कोशिश कर रह ओ, जिन्ने कदे नहीं सी मरना, ओ खुद क्या कर दे सन के तो अनु तिना अनु ठिकाने ला के मरांगा मैं? सच मुछ मर गया सी के एवी उन्ना ने बाकी ड्रामया वांगू एक ड्रामा ही किता सी, उन्ने हडबढा के उठ पैन गे, ते कैन गे? वेखलो एस चुडेल नू, उन्न मेनू मुया समझ के आ गई है, मेरी लाश नू तक के वीर ये अखां वेच एक घंजू नहीं आया, मैं दसदा साना तो आनू, के ओ औरत नहीं डैन है, उन्न वेखलो, अपनी अखी तक लवो, किस तरह बिटर बिटर मेरे वाल तक की जान उन्न दे हथां दे नौ वी नीले सन, नहीं, जिंदगी विच पहली वरी राज ड्रामा नहीं सन कर रहे, उस सच मुच मर गए सन, सच मुच ए लाश ही सी उन्न दी, ते मेरा रून निकल गया, कई वरी किसे नल बिताई, जिंदगी दे तमाम दुखा नू याद करके वी वाजां सुनाई दितिया, हाई विचारा, चाओं पंजादना तो हौके पर दा सी प्या, गल्ले गल्ले रोप हैं दा सी, आज कचैरी विच तरीख जो सी, आखरी फैसला, बच्चेयां दी कस्टडी दा, इस से हेरवे नल हार्ट फेल हो गया विचारे दा, कचैरी, तरीख, कस्टडी, ये की कहा रही हैं सान, ओ औरता, ताहिए मेरे नालवाली औरत ने मेरा सिर गोड्यां तो चुक्किया ते मेरे कान विच फसफसा के कैन लगी, जो हो गया, उते हो गया, हुन तू जाके अपना कार सांब कुडिये, तेरे दिवरानु पे जाए तेरे सौरे ने, त ही सी, ओ कर, जिदे विच मैं खुद अपनी मर्जीनल वापस नहीं सा गई, मैंनू ते उसकार नू कदे अपना कार समझन ही नहीं सी दित्ता राजने, ओ ते स्रां सी जिदे विचों हर वरे छमाई काड दित्ती जान दी सा, ते फिर वापस बुला ले जान दी सा, जित्तों मैं अठवारी कड़ी गई, ते अठवी वारी कड़ी जान तो मगरों, जिदों बुलाया गया, वापस नहीं गई, ओसका अरते की हक सी मेरा, पर एक के होजे लोक ने, मेरे सौरा साहिब वरांडे विच मर्दान आलके रे बैठे सन, उन्हादा चेरा बिलकुल शान सी, सारे के रे सन, जे हो जया देवता पुत्तर सी, ओ हो जया देवता प्योए, ओस देवते प्योधे पुत्तर दी लाश सामने पई सी, ते देवते प्योधे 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 पुत्तर दी लाश सामने पई सी, ते देवते प्योधे प्योधे नू एक इस तरह सुजया, के अपन मार मार के रोन लग पे। फिर मैं बड़ा जिग्रा करके अपने सौरा सैव कोड़ गई। ओ मिननु तक के खड़ो गए। मैं मत्था टेक्या। ओ चुप चाप खड़े रहे। मैं हौली जही क्या। पिता जी तुसी फोन करके महिंदर ते जिंदर नू वापस बुला लओ। मैं नहीं उसका अर्विच कदम रखांगी। ओ मेरा कर नहीं तो अड़े पुत्तरदाई का अरसी ओदेते तो अड़े हाक के। तुसी आराम नाल मगरों सब कुछ ले जाया जे। ओ चुप रहे। और ता विच्चो मैं उनू पछानन दी कोशिश कीती जिदे कर राजने प योकोल। अखर पैन होई वराव रूके रोटी खवाई फिर सोचया किदरे कुछ उच्ची निवीना कर लवे अपने नाल एड़ा दुखी ये। सो राती इथी स्वालया उनने। स्वेरे उठके बातरूम गया है। पैनने क्या चा बनामा। कैन लगा हाँ बना दे। बात विच्चों पच्छानन दी कोशिश कीती नहीं पच्छान सकी। पच्छान लेंदी ता की कर दी। शायद उदे गल लगके रोंदी क्योंके सुहाग ता उदा ही उजडया सी। मैं ते कई साल लांतों बेवा सां ओ ते आज बेवा होई सी। 88. सारी कहाणी हौली हौली साफ होई। राज दा आखरी ड्रामा। ते जिंदगी दी आईरनी के 15 सितंबर दी तारीख उनाने सबनू आखरी तारीख दसी होई सी जदों जाजने अपना आखरी फैसला सुनाना सी। ते 15 तारीख ही सबतों वड़े जाजने सच मुच आखरी फैसला सुना देता। एक कहाणी उनाने कोई दो वरे पहलों शुरू कीती सी के उना दी बीवी दुजा वया करवाना चाओं दिये। एस करके उन्हें डाइवोर्स लई कचैरी विच मुकदमा धर्ज कार देता है। हर दो तिना महीनिया बाद तारीख पेंदी। हर विच ते ओ डाइवोर्स दे खिलाफ लड़ दे रहे। वधिया तो वधिया वकील कीते उनाने। हर तारीख वेले ओ अद्धा दिन अपने क्लेनिक तो गाय वरें दे। तांके लोका नू यकीन हो जावे के विचारा डाक्टर अपनी कलेनी वोटी दी पाई मुसीबत पु एवी के ओवी आई हो इसी पलाने यार नाल एक पड़े पाई हो इसा नोने। सजीता जी घरूर नाल आकडी के मैं कोशिश कीती कचैरी दे कमरेतों बारो दे नाल गल करन दी के कानू कार दी इज़त कचैरियां विच रोल नी है। तु अपने जड़े वी आशक नाल रहना ते रहे ते ता की करना है तु डाइवोर्स। कि उन्ना विचारियां दुहां मसूम बालडियां दाते सोच। कलनू उन्ना दा विते व्या करना है। मापयो दे डाइवोर्स दा कलंक लाग गया उन्ना मसूम माते ता किस तरह होन गया उन्ना दे व्या। तु जिदन रहना दी खातर उननों किदरे होस्टलां विच सुट्या होया है। वी सुनदा वेखदा ता हैरान रजनदा। बकाईदा तरीखां पेंदियां सन। बकाईदा राज अपने क्लिनिक तो गाइब रेंदे सन तरीख वाले दिन। ते फिर अगली तरीख तक पिछली तरीख दियां कहाणियां सबनों सुनांदे रेंदे सन। उन्ठा 56 महीने तो उन्हा कै दित्ता होया सी के मैं डाइवोर्स ले मन ग्यां कै दित्ता है जजनू के मैं ते हमेशा अपनी बीवी दी पूजा कीती है जे इन्हु डाइवोर्स ना ली खुशी मिल सकती है ते मैं इधी खुशी विच रोडा नहीं अटकाणा चाँ दा बेशक फैसला कर देव डाइवोर्स दा पर मेरी यां बच्चियां मैंनू देदेव इनने ते डाइवोर्स लेके होरवया करवाना है मेरे कुणों लिखा लवो बेशक कि मैं कदेवी होरवया नहीं करवा मांगा सिर्फ अपनियां बच्चियां नू पालांगा उनना दी कस्टडी मैंनू देदेव ते बेशक डाइवोर्स दा फैसला करदेव हुन पिछले च्छें सत्ता महिन्या तों हर तारीख बच्चें दी कस्टडी बारे पह रही सी कस्टडी दा ते डाइवोर्स दा आखरी फैसला जजने 15 सितंबर नो सुनावना सी इस से करके पिछले 10-15 दिना तों विचारा डाक्टर बड़ा दुखी सी बहुत परेशान सी, बहुत उदास सी रुन्दा रेंदा सी हर विड़े की पता विचारा रोटी भी खांदा सी के नई लोकी कह रहे सन ओहो ओहो किन्ना जुलम होया ये विचारे नाल ऐ कडियल जिसम छाननी हो गया गमा नाल ऐ कोई उमर सी हो दी मरं दी हो कई ले गया उन्नू ते किन्ना तडफदा सी अपनियां कुडियां वास्ते शहीद हो गया होते अपनियां बच्चियां ले एही सोचदेयां सोचदेयां हार्ट फेल हो गया उन्ना आए के जे जजने बच्चेयां दी कस्टडी प्यो उन्नू ना दित्ती जे उनने क्या के कुडियां दी कस्टडी मां को ली रहनी चाही दी ये हर कोई एही गल्ला कर रहा सी सिर्फ मैंनू ते दार जी नू पता सी के एक किड़ा वड़ा चूटदा जाल विशाया सी राज ने जिदे विच कुल दुनिया दी हमदर्दी फाल आई सी अपने जिन्दगी दा सब तो कामियाब ड्रामा खेड़ गए सन उ जानदे जानदे उनननवे खैर एह सब बहुत बात दियां गल्ला ने एह दो मिसाला राज दे उना हजार हाड ड्रामया ते कहाणियां विच्चोंने जिडियां उ हमेशा मेरे खिलाफ कर दे रहे कड़ दे रहे ते हर आउन जानवाले नू हर मरीज नू हर गवांडी नू दस दे रहे मेरे खिलाफ फैलाए जहर ते कटा टोप बदनामी दियां ए दोतन मिसाला ए दसनली काफी ने कि मैं किस तरह अपने अंदर ले हनेरे खू विच उत्तर दी चली गई किसे नल गल नहीं सा कर सकती मैं सिर्फ एक गवांडर नू एहसास सी के की हो रहाए क्योंकि ओधे कार दे उतले छज्जेतों साड़े कार विच होन वाले सारे को जिहाद से वेखे जा सकते सन पामे ओधे नल भी मैं कदे गल नहीं सा कर दी ओधी खामोश हमदर्दी दा मैंनू पता सी जिदे लई मैं ओधी अंदरों शुकर गुजार सा जे ओवी लोका मंगू अपनी हमदर्दी बोल के मैंनू दस्रण दी कोशिश कर बेंदी ता मैं ओधे कुड़ों मी डर के पाच जाना सी एही कर दी सा मैं मैंनू हमदर्दी वी ड्रामा ही लग दी सी ते हर बंदा तमाशाई नजर आउंदा सी मेरे अंदर किन्नी टोटपा जोचुकी होवेगी के मैं किसे दी हमदर्दी वी बरदाश्ट नहीं सा कर सकती बीजी दार जी वी जे कुछ पुछ दे सान ता घुसा होदा सी कुछ नहीं होया मैंनू मेरे वरगे पत्थर नू होवी की सकदाए जिते तुसी मैंनू पेजया कट रही यां होत्थे जिस तरह दी वी कट्टी जा रही है तो अनू की? किसे नू भी की? पर मेरी एस ग्वांडन ने जड़ा ए खमोश जेहा पुल अपने ते मेरे विचकार बना लया होया सी इस विच कोई स्वाल नहीं सी किसे जवाब दी जरूरत नहीं सी बहुत खमोश सी एक कम्यूनिकेशन जमीन दे हेठा दबी किसे हांडी विच पईयां मोरा मंगो एही ओ औरत सी जिसने राजदी लाश कोल बैठया मेरे कान विच होली जई क्या सी के कुड़िये हुनते जाके अपना कारसांब करते आखरो ते रही है तेरियां ती यादाए तेरे द्योर उथे गंडा पंडा पए बंदे नी मेरी खमोशी नाल, मेरी कुटन नाल राजदे कार विच कीते जुल्मा दे ते बाहर फैलाई मेरी बदनामी दे सिरों लंग गए पाणिया नाल सारियां रवायतां कदरा कीमतां विच मेरे विश्वास लगा तार जलजल्यां दे चटक्या नाल तडड़ा की खंडर बन गए सन समझ आ गई सी के किनना वी अपने आपनों मिटा देयां कुझ हासल नहीं होन वाला के गलत सी ओ तुंदला जया सुपना ते विश्वास के अपने आपनों मिटा देयो तां कोने मसूम बच्चेयां दे चेरे ते अपनियां बामा विच उननों लुका लेंदाए के फजूले ए रवायती ख्याल वी के मरदियां बामा विच किरनलेई ही औरत आदकालतों तरस दी रही है ते समया दे अंत तक तरस दी रवेगी समझा गई सी के कदेवी, किद्रेवी, कुछ नहीं बदलना के मैं सारी उमर इसे तरह के सटके सटके त्रूई जाके, विलूंदरी जाके ही कटनी है क्योंके मैं दो बच्चियां अपने लोव मास विचों पैदा कीती हैं जिनना दी जिम्मेवारी सिर्फ मेरी है खन्दी मजबूरी करके रणा भी ऐसे नर्क वेचीए सेना भी सब कुछ जुब चापे ते उफ भी नहीं करनी समझा गई सी के मेरी मौत ते मेरी जिंदगी ने नाल नाल तुरनाए ना पूरी मर सक दी सा क्योंके मेरी जान मेरी यां बच्चियां विच अटकी सी ना ही जियों सक्दी सां, क्योंकि जे इस तरह अपने अपनों जियोंद्यां मार के, खुदनों ते खुदीनों मिटा के, मेंता मुशकता करके, अपनी ते अपनियां बच्चियां दी रूटी खुद कमा के, सारे तसीहे सै के वी राजदे हथों मेरी ए दुर्गत होई सी, रा क्यारे करन भी की, अपनियां नीरस ते मनाटनस जिन्दगियां तरूंदे तरूंदे, क्योंना किसे चर्खारे दार कटना विच दिल्चस्पी लेन, इससे करके तां कुकड लडांदेने, ते उन्हां दे नुचे होई खांब ते लव वेह के मजा लेंदेने, इससे करके त बुल फाइट्स तक के खुश होंदेने, इससे करके तां बक्रियां दी, साना दी लडाई करवा के राल टपकान देने, पुराणे वेलियां विच गल्याडियेटर्स दी लडाई करवा के, एक बंदे कोणों दुजे नू मरवा के, वैंदे लव नु तक के, एही लोग ते सन जड़े खुश होंदे सन, ते रज्जे रज्जे कारा के दारू पीनदे सन, ते कुकडा दियां बोटियां हड़ियां नलो तरुण दे सन, अपने नंगे दंदा नाल, खेर ए दो खानियां सिर्फ दो निगूणियां जईयां मिसाल लाने, दाल विच्चों दाना टोन व गिलियां लकडांदा तूँआ, जड़ा सिर्फ संग कुटदाए, सार उकदाए, फेपड़यां विच्च जाके काली बोली रात पादेंदाए, अक्खां विच्चों बीनाई खोलेंदाए, सार उकदाए ते नजर कुछ भी नहीं आउंदा, ना बार निकलनदा रा, ना उ अथा असीम तुंदूकार विच्चों सिर्जन हारे ने एस काइनात दा सुपना लिया, एस स्रिष्टी दा सुपना, करोडां दुनिया दा, जड़ियां किसे थम ते ना खलोतियां हून, एक दुजी दी मिक्ता ने सी खिच विच भजियां अनंत पुलाड विच अनंत समया पूरी काइनात विच महज एक सुपनीला जर्रा, मिट्टी ते पहाड, का ते रुक, आबशारां ते चरने, बर्फा लदियां चोटियां ते अथा गेरे समुंदर, ते एस सब कुझ विच विच विचर दी जिंदगी, जिंदगी दी रफ्तार ते गुफतार, पहाडा दि पूरी काइनात विच विचर दी जिंदगी विच्चों सिर्फ मुनुक ही ए, जड़ा इन दुख सेंदाए जिर्फ मनुक ही ए, जड़ा इना हसा से, हसा से ता दुख दी शिदत स्यानी ही होई उन्ने, ते मनुक अपने छोटे वड़े दुखां सुखां दे जाल विच कुझ इस तरह के रिया, के अपने आसपास फैले हुसन नू ते संतापनू विखना ही पुल गया, पुल गया के ओधी जिन्दगी दा ड्रामाता महज एक भूंदे, उस अथा, अपार, अप्रम, पार, विशालता विच, जिस विच ओधी तर्तीवी महज एक छोटी जही कणी है, एक छोटा जहा पत्थर गीटा। 22. मैं मी अपनी जिन्दगी दे ड्रामे नू हि सब तों हैहम, सब तों अजीब, सब तों तकलीफ दे, सब तों जज्यादा दुखी ते अजियत मंद, सब तों ज्यादा प्यानक ते खौफनाग हादसा समझदी रही। किन्ने ही वरे अपने ही तकलीफ दे चिक्कड विचता स्धी चली गई किन्ने ही वरे आसपास वेख्याई नहीं वक्कती नहीं मिलिया दुनिया? किथे सी दुनिया? ओता साड़े दैशतनाल परेकार दियां पुरपुरा दियां दिवारां तो बार किदरे भी नहीं सी जिंदगी? किते सी जिंदगी? ओता भस एक साथों दुझे तक पहुंचन दी तकलीफ दे यात्रा सी इक साबत दिननू तक का देके अपने राविचों हटा लेन दी कदे ना खतम होन वाली जैमत सी इक रात नू पार करके ठक्यां तुट्यां फेर मुड़ों सुड़ों एक होर दिन दी शिरुवात कर सकन दी जद्दो जहद सी किसे वी दिन दा चेरा दुजे नालों नखेड़या ने सी जा सक्दा उसे तरह दे इको जहे थकावत नाल ते खैबडा नाल ते चग्णया नाल ते गाला मारा नाल परे दिन दो बच्चयानों अपने खंबा हेट लुकाई रखन दी अनंत जद्दो जहद राज दी फैलाई जहरीली नफरत ते हिकारत दे तुएं विच्चों अखा नीनिया करके तुर दे जान दी मजबूरी अपने अपनों शर्म सार ते गुनागार समझ दे चले जान दी प्यानक यात्रा अंदर तदकता एक जौला मुखी ते होंठा ते खौफ दे, रवायतां दे, सौरियां पेक्यां दी किसे बे नाम इज़त दे, दो कुडियां दी मा होंड दी जिम्मेवारी दे, हजारां जंद्रे तर्यानवे मगरों जोदों ज्वाला मुखी फट दाए, पहार दे सीने वीच दबी होई, प्यंकर आगता दखदी होई, लपलपांदी होई, बाहर निकल दीए लगातार शोलें दा, ते तुएं दा, ते खौल दे लावे दा, ते पिगले पत्थरां चटाना दा, एक सिल्सला जित्रों वी लंगदाए, सब कुछ फणा करदा, सुहे संताप ते काले गुसे दे लावे वेच, सब कुछ नू अपने नाल रोड़दा, तबा करदा, ते जिंदगी दा कोई निशान भाकी नहीं बचदा, ना बंदे, ना का, ना रुक, ना कर, ना चरिंद परिंद बगरों तुसी उस लावे नाल कजी, सड़ सड़ के बुजी जमीन, तो उना फना हो गए, मनुखा दे, करा दे, आवा दे, फसला दे, रुका दे, ते खुद तर्तीदी मिटी दे, निशान लब सक दे, नहीं ना? 94. राजदियां फैलाईयां बे सिर पैरदियां, हवा विच उलारियां, हजारा कहाणियां विच्चों दो सुना चुकी हां. इना तो इलावा एक तीजी कहाणी वी है, जिनू राज नू सिर्फ हवा विच खड़या नहीं करना पया. उना दी खुशकिस्मती नाल ए तीजी कहाणी पक्के आम्ब वांगू उना दी चोली विच आडगी, ते फेर ओस आम्बदा ओ हाल कीता उन्ना ने के पुछो ना. एस कहाणी नू खड़यां करन लेई उन्ना नू दो लत्तावी लब पेईयां, सच मुच नियां लत्ता नहीं, दो डांगां. जिनना उत्ते उन्न जिन्दगी दा, यानि जिन्दगी दे उना तेरां सालां दे टुकडे दा सब तों वड़ा ते खौफनाक डर्ना बना दितता. 95. उदा ना सी अमर सिंग, करोल बाग विच मुन्यारी दी दुकान चलांदा सी, तिन प्रासन एस दुकान दे पाईवाल ते मालक, अमर सिंग विच कारला प्रासी, हमेशा अपने वड़े प्रादे हेड़ा दा बके रिया, अपने तंदे नाल हमेशा ना खुश, अपनी ज जिन्दगी तों उप्राम, उस दी जिन्दगी जड़ी रेगड पुरे दी एक तंग गली दे एक छोट जहे मकान विच सिम्टी होई सी, ते उन्नु लगदा सी के ओ खुद उदे विच सिमट नहीं रेया, उस गली विच कच्चे चमड़े दी बदभू उडदी रेंदी सी खुश्बुआ लद्धी दुकान तों जदों ओ कार जानदा ता उन्नु लगदा, ओ बदभू, उन्नु तक्के दे दे के करोंकडण दी कोशिश कार रही है, उदे कारवे चिक पोली जही, सिद्धी जही, पती पगतीना लबरेज, मासूम जही, पुराणे वेड़ें दी बीवी सी, जड़ी ओदे छे बच्चे जम के होरवी पुराणी हो चुकी सी, ओधी बीवी जिन्दगी दे उस मुकाम ते सी, जदों ओ अपने मर्द दे पाए चंजटां वीच इन्नी फास चुकी हुन दिये, तडक सार तों देर रात तक चुल्ले अग्गे बैठी तो जान दिये, अपनियां ठकियां लतां कसी इट दी होई, ते ओधे मर्द नू लगदा ए के कारविच्चों उनू प्यार नहीं मिल रहा, के ओधी बीवी उनू सजदज के बैठी उडीक दी नहीं मिल दी, के ओधे बच्चे इन्ने लापरवा ते खुदगर्ज ने, के उनू सिर्फ पैसे कमाण वाली मशीन समझ देने, उनू प्यार नहीं कर दे, उधा आधर्मान नहीं कर दे, हर कदीमी मर्द वांगू ओ एदे कारणलबण दी कोशिश नहीं सी कर दा, ए समझन दी जैमत नहीं सी उठान दा के छे बच्चेयानों जम्मन ते पालन वाली, ते सारा संद चुल्ले अग्गे बैठी रूटियां पकान वाली औरत नू दो बोल हम धर्दी देवी चाहिदे हुंदेने, के उस औरत नू कदे ता ए असास दोणों चाहिदा है के ओ उन्नी सोनी है, जिननी ओदों सी, जदों पहली वारी डोली विच्चों उत्तर के छम-छम कर दी एस वेड़े वड़ी सी, उन्नों कदे असास ने सी हुंदा के बीवी वी कदे ठाक साक दिये, के आंट ग्वांट दे अजनबी पन विच ओदे दिल विच भी हजारा गुबार इकठे होके तुखदे होन गे, के उन्नों वी कदे मर्द दी मदद दी लोड हुंदी होवेगी कारसांबन विच, बच्चे पालन विच, बच्चेयां दा होमवर्ग करवान विच, बच्चेयां दियां बिमारियां चलन विच, के प्यार चाईदा होवे तां प्यार देना भी पहिंदाए, के जे उन्निगलेक्टड महसूस कर रहे आए ता अपनी बीवी ते बच्चेया ते रुमाल, ते ब्रेजियरां, ते अंडर वेरां वेच दा, सोने सोने बच्चेयां दे, सोने सोने कपड़े वेच दा, हर मानों खुश करन लई, उदे बच्चे दी तरीफ करदा ते उन्हों लॉलिपॉप देन दा, परफ्यूमा ते पाउडरां ते क्रीमा ते लिपस्टि दा, ते सुनांदा, ते राती दुकान बंद करन मगरों फिर दोस्तां दी मैफल वेच दारू ते कविता दे दौरां वेच वक्त गुजार के चूंदा, चामदा अद्धी राती कार पहुंचदा, उन्हा चिर कार वेच की हुंदा है, बीवी ते बच्चे की करदेने, उन् फार्मा ते कपड़े आते किताबां वास्ते बीवी नू पैसे दे देने, बस, जदो ओ मेनो अपनी कविता सुनांदा, सुनांदा, यानी कविता बारे मेरी राये लेंदा, लेंदा, अपनी जिंदगी दे रोने रोन लगा, ता मैं ओनू एही सब समझान लगी, किड़ी ब और अरत भी जिंदगी सुदार के मेनों छोटी जही तिस्कीन मिल जावेगी, कौन किदी जिंदगी सुदार सकदाए, हर एक दी जिंदगी अपने गाड़ी राते ही तुरनी हुन दिये, बंदे दी फितरत नू बदले आनी जा सकता, परल बक ने एक नौवल विज क्या एक मनुखदा सुबा गोल मोल कुंडली मार के बैठे सिप्रिंग वरगा हुन दाए, उन्हों खिचो ता लगेगा वो लम्मा हो रहाए, सिद्धा हो रहाए, छट देओ ता इको चटके विच वापस, उही कुंडली मार के बैज आवेगा, पहलों वंगू ही, जियों दात्यों वापस पै Bowlopi, तो पहलो मेरी यां सठ कू कहाणिया चाप चुक्कियां सन, ज्या तों पहलो? चंगे चंगे रिसालियां विच छपीयां सन, पर उन्नादी किता चपे, इस तो पहलो मैं उन्नानू दुश्मन भंगू तक के छांटणा से रद्ध करना चो दी सन, हुन गुल्बानो कहाणी दे छपण मगरों मैं उन्ना पहलियां कहाणियां विच्चों 12-13 कहाणियां चुणियां बाकियां नू रद कीता ते 1961 विच नवियुग दे पापा प्रीतम सिंग ने ए नवी कहाणी ते पुराणियां कहाणियां विच्चों चुणियां छांटियां कहाणियां दा सं प्रेम विच दोहानों बिठाके दार जी बीजी दे कार जाना ओना हुंदा सी, ते पटेल नगर दी मार्केट विच ओं कार दी छोटी मोटी खरीद दारी। असी तिनने ओधी दुकान ते गईयां, डॉली ते केंडी अपने जोगियां जुराबा चुन रहीयां सन के अमर सिंग ने चकदें चकदें मेरी गुलबानों दी तरीफ कीती। दूर दराज धामाते दौरे ते जाया कर दे सन। कोई वी मर्द बाहर नई सी निकलदा तांके किसी दी नजरनाल कोई बे परदा आरत मेली ना हो जावे। के कतल हो जान्दे सान औरतां दी गालतों। के जमीन नालों वी ज्यादा कीमती जायदाद सी औरत। उन्हों वलके रखना ते ओधी पैरेदारी करनी हर मर्द दा इखलाकी ते मुकदस फर्ज समझया जान्दा सी। के बस एसे पिछोकड विच्चों मैं गुलबानों लभी। उधा खावंद खुश दिल खान घाड लभया ते फिर सोचया जे कोई उन्हों तक ही लवे इन्नी सोनी औरत नू उधा परदेदार चेरा ना सही। उधा हाथ उधा पैरी तक लवे ते उधे नल इश्क करन लग पवे। ए दुजी घलती सी। छोटी जही तरीफ दी खातर एनिया गलना करन दी की लोड सी पला। इससे करके ते बीजी शुरू तो ही ताड़ दे रहे सन के पराए मरदनल गल नहीं करी दी। उन्हें दराज विच्चों मेरी किताब कड़ी ते क्या मैं उधे ते कुझ ल महीनी हो दी दुकान ते जन्दी उचकदा चकदा अपनी कविता सुनाओन दी कोशिश करदा। पैसे ही नहीं सन होंदे पटेल नगरों बस दियां तिन टिक्टा लेके अजमल खान रोड जान जोगे। पटेल नगर दी मार्केट विच्चों ही लोड दियां माडियां अलश्वर्गियां चोटियां मोटियां चीजां अमर सेंग दी दुकान तो रता सुवलियां मिल जानतीयां सन। जांकी पता ओ मेनू लेखक जान के कंसेशन दिन्दा होवे पर किसे उचेचे ते खास कंसेशन दा करी शक नहीं प्या मेननू क्योंके ओ अपने दोमा प्राम दे मुहाने नू पार कर दियां ही सी। डॉली ते कैंडी लेई उन्हें आइसक्रीम मंगवा लेई ते कविता सो नौन लगा। इन्ना लम्मा उच्चा बंदा ते बच्चेयां वंगू शर्मा रहा सी। बच्चेयां वंगू ओधी आवाज कंब रही सी। बस एक होर गलती हो गई के ए समझ बैठी के एस तरह शर्मान वाला बंदा हमेशा इसे तरह ही शर्मानदा चे जिकदा रहेगा। मैंनू अपने तो वड़ी राइटर समझ के अपनी कविता बारे मेरियां सलामा लेंदा रहेगा। ते साल छिमा ही कॉफी प्या दिया करेगा। समझ बैठी क प्रुफेसर मोन सिंग, गुर्बक्ष सिंग, नवतेज, प्रुफेसर राम सिंग ते कई होर लोक मेरियां कहानियां दी तरीफ विच मैनू चुठियां ना लिख दे, मैनू सलामा ना दिन दे ता मैं सौख कू कहानियां लिख सक दी सा। फेर राज दे हुकम नाल अठ साल च्रेन तों बाद मुड़ों सुड़ों साबत कदमी किसा गोई दे रा ते तुर सक दी सा। ते अठा सालां बाद जो तों पहली कहानी गुलबानों लिखी सी, ता मैननू भी ता अपने पैरां थल्ले तर्ती दे ठोस जा पूली होन बारे शक है इसी, सोच दी सा, इननी अपने दोस्ता, अम्रिता प्रीतम ते इंदर जीत नू, ते दर्शन सेंग ते ओधी बीवी लोचन नू ओ पहली कहानी सुनाई सी, कहानी सुनन लई ओ मैननू ला बोहीम ले गये सान, दिल्ली दे किसे भी रेस्टोरेंट विच जान दा ए मेरा पहला मौका सी, हालांके उन अम्रिता ने, इंदर जीत ने, दर्शन ने, लोचन ने, जदो कहानी दी तरीफ कीती, मैं वी ता जमीन तो दो इंच उच्ची उठ गई सा, ते होन मेरा फर्ज नहीं सी, इस नवे बन रहे कवी अमर सिंग दी कविता सुननी, उन्हों मश्वरा देना, कविता सुनान मगरो मेरी तरीफ सुनन मगरों, अमर सिंग कैन लगा, तो अड़ी शकल मेरी मानल मिल दी, उन्हों भी तो अड़े विच्चों मेरी एक विशाल, बेक नार मान नजर आउं दी ए, अपने बच्चें दी खातर, ते उदा गच पर आया, तक की पटेल नगर दिया खबरा करोल बाग तक आप उंचिया सन, मैं जिवें जमीन वेच गड़ी जा रही हो मा, क्यान लगा, मा, मैं तो अन्हों अज तो मा कह सकना, अठानमे, उस तो बाद जो होया, उदी मैंनू समझ ही नहीं आई, एक दिन राज ने दहार देया होया, हिकारत नाल क्या, ये नमा इश्क लड़ा सबन तेल वेचन वाले दो कॉड़ियां दे हटवानी है नाल, इश्क? उस तो मगरों एक ऐसा बवंडर आया के मेरे पैरा हिठा जड़ी चपा को जमीन बाकी बची सी ओवी खिसक गई, तसक गई, राज अमर सिंग नू उचेचे मिल दे, दोस्ती करन दी कोशिश कर दे, उ मेरे वल्लों तेनू पूरी इजाज़ते उद्रों अमर सिंग दे दारू पीन वाले ते कविता लिखन वाले दोस्त, जिना विच पंजाबी रा एक वड़ा श्याईर वी सी, ते नवे-नमे कविता लिखन वाले दोतन अनाडी कवी जिडे वड़े शायर दे द्वाले पमट ते मनसर कारदाए ये ते इश्क दी शिद्धत ते डिपेंड कारदाए केंदे गालब ने नहीं क्या ओ इश्क भी कादा जिड़ा सिर्फ फोड ना ठहरा अज कल दे जमाने विच किसे नू कोई इन्नी वालहाना महब्बत कर साकदाए जिन्नी तू अनू कारनाए आएगी किस किस तराने सिर्दे पार तुरके आएगी तेर कोड़ एकना एक देन उन्नू दनाई नाल समझान दे तक उन्नू सारी उमर डाक्टर कोड़ों तसी ये मिलेने पोखते गरीबी मिली ये बच्चयानू पालन लई उन्नानू प्योवधी छात हेठा रखन लई ही ते ओ जिबा हो रही है एक ना एक देन तेरी मुःब्दे से एक नल जरूर पीगलेगी यानि उन्नू सला देंदे के उन्नू अपनी छत ते छतरी किस्तरादी लगानी चाई दिये दाना किस्तरां दा खलेरना चाईदाए ताके ये दूर-दूर उड़ दी कबुतरी उधी छतरी ते आ जाहर है कि ओ अपने दोस्तानू केंदा होवेगा कि ओनू मिरनाल इश्क सी पर मेरे समने ओने कदी हलकी गाल नहीं किती कदी इश्क विश्क दी गाल नहीं किती हमेशा मैंनू मा केंदा रहा केंदा मेरी जिंदगी विच बस चारे पासे राख दे ठेरने मेरे प्रहा, मेरी बीवी, मेरे बच्चे, किसे नू मेरी लोड नहीं जिंदगी विच कुछ भी नहीं, सक्खनी हैं बिल्कुल एक कोई है जिनू मैं इश्क करदा सा पर उदा व्या किसे होटल दे मालक नल हो गया चंडी गड़ रहें दी है ते एक तुँ है, मेरी मा, दो रुखो मेरे, रता कुछ इननी चावास ते मैं उनू हमेशा अपनी बीवी ते अपने छे बच्चे नू प्यार करन ले केंदी कि एसे तरह उदी सक्खनी जिंदगी पर सक्दी है ते ओ वाइदा करदा अच्छा, जे मैं करदा ख्याल रखा बीवी बच्चे नू प्यार करा फेर ते मैंनू थोड़ा जा प्यार देवेंगी न तु आपपे कहनना है मैं तेरी मा हाँ मेरी गल मनने गा ता क्यों नहीं मामा कुड़ों प्यार मंगना बेंदा है कोई ते कुछ दिना मगरों वो फोन ते मेरे तरले करदा अज आओ ना, मेरे का रोटी खाओ मेरी बीवी को नू पुछलाओ बेशक के होण मैं वोना समना नू प्यार करना मा के नहीं गई उदे का रवी, चार-पंज वारी गई अपनियां दोहां बच्चियां नू नाल लेके क्योंके मैंनू भी लगदा सी के मैं एक अजीब संकट विच फस गई सां एक मंज तार जही विच शायद ओधी छोटी मूटी गल मन लवांगी ता ओधे फतूर नू ठल पई रवेगी अपनी गरीबी दे बावजूद ओधी वटी नू साड़ी दित्ती मेरी सहेली गारगी ने अमरीका तों अपनी पैन कोड़ों मेरे जोगा एक कोट मंगवाया सी लाल जही रांग दा मैंनू ओधो ठंड बहुत लगदी हुन दी सी ते पैसे इनने थोड़े हुन दे सन के बच्चेयां दे गरम कपड़े ही मसा खरीद दे जा सकते सन ओधो कोट मैं ओधी बेटी नू दे दित्ता खाली हाथ किसे दे का रोटी खान जाना अजीब लागदा सी मेननू ओपनी बीवी नू केंदा मेरी मानू दस के हुन मैं तो अड़ा सबना दा ख्याल राखना न राती वकत सिरकार आ जाना न बच्चें दा हुवग करवान न एतवार तो अनू सेर करवान ले जाना न पिछले हफते उशना अकमाल दी दुकान तो ते नू किने जूट लेके दित्ते ने दस मेरी मानू इनने ही मेनू सब कुछ सिखाया है तू दसेंगी के मैं मान दे हुकम दी पालना कर रहां ता मैं पास हो जामागा उधी बीवी निमा निमा हास दी चुले विच बलदियां लगणा दी रौशनी विच उधे सावले चेरे ते पिगले तामबे दे रंग चलगदे ते शर्मा के केंदी आहो हूनते चंगेने अग्गे नानू नडिन मे पर फेर उनू पता नहीं की हो जान्दा सी कौन पर का आदेंदा सी उनू के दो-दो मिन्टा बाद फोन करदा मा मैं मिलना है, हुने मिलना है, फोरन मिलना है जां स्वेरे स्वेरे बस स्टाप ते खड़ोता मिलदा चुप चाप उससे बस विच चड़ जान्दा मैंनू लगदा बस शोलियां विच किरी होई है मैंनू लगदा सी मैं जां उनू कतल कर देयां जां खुदकुशी करला मा एक भवंडर सी जड़ा चौंप आसे चल रहा सी एक तुफान सी जड़ा सारे किनारे पोर के तुफानी वेग विच वहाईल जान्दा सी एक साइकलोन सी जिने सारे रुख जड़ों पुट देटे सान मैंनू लगदा सी मैंक से पमर विच फास गई हां ते पाणी दा गोल को मदा वेग मैंनू अपने अंदर निगारी जारे आए सक कर रहाए ओ खुद आप एक अजीब मानसिक उलजन विच फास गया सी मेरे समने मैंनू मा तो बिना और कुछ गया नहीं सी सकदा अपने दोस्तानू अपने जनूनी इश्क दे किसे सुनांदा सी सो उन्हा किस्यानू नकार नहीं सी सकदा कई वारी जदों ओ फोन करदा मैंनू लगदा ओदे सारे दोस्त आस पास राल टपकान दे खड़ोते ने ते उन्हों उकसा आ रहे ने कार फोन ते मेरे खावंद राज एस सारी सिच्वेशन दा पूरा फाइदा उठा रहे सन पूरा मजा ले रहे सन उन्हों पढ़का आ रहे सन ते सारे मरीजा नू वाकफा नू एक किसा सुना रहे सन रो रहे सन हम दरदियां बटोर रहे सन वो फस गया सी अपने ही बनाए चक्रवियों विच फस गया सी इकवरी अमरिता पृतम कोल जाके ताड ताड रोया मैं उन्हों इनना प्यार करना ते ओ अमरिता जी ने मैंनो फोन कीता अजीत मेरे कुल बैठा रो रियाए अमर सिंग बड़ा हसास कोमल दिल दा बंदा आए कवी जू होया एहो जी मुहबबत आजकल दे जमाने विच कित्थे कर देने लोग की ते रे नाल जनून दी हद दक इशके उन्नो ते फिर मैं की करा एह शायद पहली वारी सी के मैंनो अमरिता दी गलते वी खिज आई सी असल विच अमर सिंग दा ना सुन दिया ही मेरे बदन विचों गुसे दियां चंग्यारियां निकलन लग दियां सन बस उन्नो थोड़ा जै संबाल लै तुट जावेगा होते जे मेरे मन विचों ओदेली कोई हुंगाराई नहीं निकल दा जे ओदे इस पागल पननाल मैं गुसे नल बरा जाननी यां जे ओदे बे सिर पैर दे जनून तो मैंनो खौफ होंदा ये ता मैं की करा पर अजीत अमरिता जी दी ओही लटक दी जही कविता वर्गी लोरी वर्गी आवाज अमरिता जी तुसी मेरे दोस्त हो ना दोस्ती दी खातर प्लीज उन्नू संजाओ मेरा खेडा छड़ देगे संजाओ के ना मैं कदे अपनिया बचियानू तत्ती वा अलगण देनी है ते ना कदे खावंद नू छड़नाए मैंनू अपने बच्चे पालन तो ही फुर्सत नहीं इश्क विश्क सब बक्वास लाग देने मैं इन्नी ठक्की होईया के मेरा सावी नहीं निकल दा उदी कविता सुन लेन दा जा उदे रोणे तो उणे सुन के दो चार वरी उदे करजा के रूटी खा लेन दा उके उजे बदला ले रहे आए मेरे कड़ू इस तरह तो अणते तलवार रखके इस दोरान अचानक उना लोकां दी दुकान बंध हो गई वेचनी पैगी दुकान उदे वड़े प्राणू किसे दी जमानत दे बैठा सी ते करजा लेन वड़ा पैसे लेके घायब हो गया सी पैसे दुकान वेच के परने पए लखा रुपए अमर सिंग वेला होके होर वी जनुनी हो गया सारा दिन करोल भाग अपने दोस्तान आण अपने इश्क दे रोने रोन दा दारू पिंदा ते मैनो वकत बेवकत फोन करके तमकान दा हुणे मिल नहीं ते मैं मर जा मागा मैं चलेयां जमना दे पुल तो छाल मारन मेरे बच्चे नो आपे साम लमी मेरी मा जूएं तू मैं चलेयां मैं हुण जमना दे पुल तो अदना मेल दूरा बस जाके छाल मारन लगयां मैनो सिर्फ आखरी बार अपने चरन छोन आण दे मैं आ रहा, मैं जा रहा हर पंजां दसा मिन्टा बाद फोन ते मैंनो फोन विचो आगदियां लप्टा उठदियां नजर आ दियां एक वारी मैंनो एवी ख्याल आया के दुकान ता बंध हो गई रोजी रोटी बंध हो गई दुकान विचन विडे तिनना प्रावानो जरूर कुछ ना गुछ ता मिलिया ही होवेगा ओवी एदे दोस्त एदे इश्क दियां दास्ताना सुननन दे इवज विच दारू विची ना गटक जान एक आखरी हीला इहोई नजर आया के जे हो कम दंदे लग जावे ता शायद बाच जावे शायद फिर मैं भी बाच जावाँ उदा फाल तू बे मतलब तूफान किसे आहर ता लगेगा सो एक वारी जोदो उदा फोन आया मैं क्या अच्छा मिलनीया मैं तेन्नू पर तेरे कर कर गई स्कूलनों का अरौधिवारी रा विच उदी बीवी अग्गे नालों में तो आंखी होई लाग रही सी उदास ते खामोश मसूम गावर्गिया उदिया अख्खा मेरे कलेजे विच छेक करन लगिया उदे बच्चे जीप आने जहे अंदर बार फिर रहे सन स्कूल नहीं गए आज फीस नहीं स्कूल ना जोगी उदी बीवी हॉली जही बोली पर दुकान वेचन वडे कुछ ना कुछ ता मिलिया होएगा किनना भी कर्जा क्यों ना लाना हुन दा तो आदे वर डेपरा आने फिर भी तो आडे दुकान ता लखा दी सी फिर कम क्यों नहीं शुरू कर दे इनना बच्चे दा होर कौण है इस विचारी दा होर कौण है अच्छा कम करांगा जे तुसी मेरे पार्टनर बनू था पार्टनर्शिप कागजां विच्ची दब भी उन दिये मेनू मा कहना है ना बस मेरी गल मन अच्छा उन्हें वाइदा किता कुछ दिना बाद फोन आया काफी उत्षा विच सी मेनू पता लाग गया है कि मेरे सारे दोस्त मेनू तमाशा बनाई बैठे ने अपने सारे नाकाम अर्माना नू मेरे रहीं पूरा करना चौन देने मेनू समझ आ गई है तो आडे डाक्टर साब भी अपनी बंदूक मेरे मोड़े ते राखके तो आनू ही कतल करना चौन देने उना ली मैं प्राक्सी मर्डरर बन गया बहक गया हुण मैं जाग पे आमा मेरे पिछले गुना बक्ष दे मैं क्या ए साब मेनू लिखके दे दे क्योंकि कल नू तू फेर मुक कर जाएंगा उन मेनू अगले दिन बस्टाप ते मिलिया ते ए साब कुझ लिखके पंच छे लम्मे कागज मेनू दे दे कैन लगा मैं गफार मार्केट विच दुकान बेख लेई है बोर्ड भी बढ़ना दे देता है लकर दे उदर गुदरे फटे ते रसे नाल ना लखवा रहा शाबाश बहुत चंगी गाल ले दिल लाके कम कर मैं मादा रोल नबा रही सांते खुश सां के मेरी जान छुट रही है इच किचान्दा हो या कहन लगा थोड़े जे पैसे ना इंतजाम हो सकदा है खुदार पैसे? मैं सोचन लगी कित्थों आण के पैसे? फिर सोचया जे ऐस बड़े किदरों मांग के भी देने पैन दे देने चाहिए देने जे सिर्फ पैसे नाल ए तुफान थम सकदा है एस जुनूर्णी दा दिमाग ठीक हो सकदा है मेरी जान एस कुड़िकी विचो निकल सकदी है ता चलो सौदा ही सही एवी मैं क्या? इंतजाम कर देनी या पर एक शर्त दे हर शर्त मंजूर ओ हस्या हर शर्त नहीं, सिर्फ एक शर्त कि तु मैंनू जबरदस्ती कदे वी ना फोन करेंगा ना मिलन दी कोशिश करेंगा जदो भी मैं तरी खबर लेनी होवेगी तरी नमी दुकान ते या तरे का राज आवागी मैं खुद आवागी जदो मेरा दिल करेगा तेरे वल्लो मैंनू फोन नहीं आवेगा मंजूर ओवी मैंनू लिखके देदे उन्हें लिखके देदेता मैं अपने प्रॉविडन्ट फंड विच्चों लोन लई अर्जी देती प्रिंसिपल ने क्या? इन्नू था कट्टो कट दो महीने लगण गे सो उन्हें पैसे अपनियां कुलीक्स कुलों मांग तंक के दो महीने अलई हुदार गफार मार्केट लए गई ओ थे ओ नहीं सी ओधा दोस्त सी ओही छोटा मोटा कवी जिदी फ्रेमा दी दुकान सी कैन लगा? ओ सदर गया है सौद्धा लेंड मैंनू कैया गया है तुसी पैसे लेके आओगे ते जे मैं ना पहुंचया है तुभी लेके रख लवी मैं दो चित्ती विच सां उदार मंगे हुए पैसे जड़े प्राविडंट फंड दे लोन नल वापस करने सां ओही पैसे जिना लें मैं दिन रात मेंनत कार दी सां ते जिना ते मेरी यां बच्चियां दा हक सी एस धारू बाज दोस्त दे हवाले करां के ना मैं क्या कोई नी मैं थोड़ा जाओ डीक लेननी या जिना आया ते उदे कार दे जावांगे इनने चिरविच अमर सिंग आ पहुंचिया पैसे मेरे कुड़ों फड़के उन्हे मेरे पैर छोहे मा, मा, ए उन्दी है मा ते ओरों लगा सारा वक्कत ओदा दोस्त मेरे वाल केरी नजरानाल वेख दा रिया मैं कौन उन्दी साओ दे ते बेत बारी करन बाली इस तोहीन दा बदला उस सारी उमर मेरे कुड़ों लेंदा रिया हर साहे तेक मैफल विच मेरे कुड़ों ऊट पटांग स्वाल पुछदा ते अपनी जखमी इगो ते मलम लांदा मैंनो ओदे ते कदी गुसां ओदा ते कदी तरस उन्दा खेर ओ अल्लानू प्यारा हो चुका है ते मोई बंदेयां दी माडी गाल नहीं करी दी उन्दानू बस मौाफ कर दे ही दाए मैं सोचया उन्द ओ आरे लाग जावेगा नवी नवी दुकान दी जिम्मवारी करने आ संबालेगा ता अवारागर्दी भी नहीं करेगा पाल तू फ़तूरां तो भी बचया रवेगा पर कुझ नहीं होया दुकान ते लगगा बोर्ड मैं खुद वेह किया इसा महीने को बाद उद्रों लंगी तो कोई होरी बोर्ड सी, होरी दुकान अमर सिंग दा कोई अता पता नहीं सी 101 फोना दा, तमकिया दा, गिडगड़ा हटा दा पागल पंदे दौरयां दा, कारदे बाहर चकर लगान दा सिलसला जयों दा, त्यों बहाल हो गया ओ दो-तिन साल, बड़े कैरी साल सन मैनों वगदी हवा कोड़ों, खड़कदे बुहे कोड़ों, तुरे जान्दे बंदे कोड़ों, टेली फोन कोड़ों इस तरह खौफ होंदा सी, जिस तरह मैं कोई खून करके किसे जंगल वे चुपी होई हो मा हार आहट नाल त्रेंदी होई, एक केहो जाए द्वांद सी ओदे अंदर, की गड़बड सी, की फतूर सी, के मेरे सामने ओ कदे भी तसलीम नहीं कर सक्या के उन्हों मिरे नाल इश्क है मैंनू ओ हमेशा मा केंदा रहा, अखीर ले पैंसल नाल लिखे रुके विच भी एही लिख्या सी, तेरे आखरी दर्शन करन आया सा मा, तेरे चरन छोन आया सा, तु बुआ ही नहीं खोल लिया, तेरी मर्जी मा एक हो जई जंक सी ओधे अंदर जड़ी ओधी रून उचीर के दो फाड करदी रिंदी होवेगी, तरस ओधे तेवी ओंदा सी कदे, पर ज्यादा तरस ओधी मसूम बीवी ते छे बच्चेयां ते ओंदा सी, अपने अन्ने जनून दे रोड रोलर हेठा, ओ सिरफ मैंनू ही अपने बीवी बच्चेयां नो वी ते पी रहा सी, तुसी अंदाजा नहीं ला सकते जदों कोई पागला मांगू दोस्ता दिया मैफला विच, ओही मैफला जड़ियां मेरी बरादरी वी सन, गलियां विच होके दे रहा होवे के उन्नू मेरे नाल इश्क हो गयाए, उधे जे कदे तर्स दी, हमदर्दी दी, हमसाईगी दी, छोटी जेही फीलिंग रही भी होवेगी मेरे अंदर, जड़ी जाहर है के हर नमे लेखक लेई, पुराणे लेखक दे मानविच होनी ही चाही दिये, ओ फिता फिता करके तार तार हो रही सी, तूमबा तूमबा करके उड रही सी, मन्चिटियां वांगू सुड़ सुड़ कर दी, तार तार बल रही सी, तूसी अंदाजा नहीं ला सकते के जियों-जियों कोई अपने इश्क दे जनून दा रोला पांदाए, अंदर किस तरहां सब कुछ तिड़क तिड़क करके तुटदाए, रोला पानवाले द ते मास दी चर्बी दे तिड़-तिड़ सूं-सूं करके सडन दी, ते गोश्ट दे पुजण दी हलकी जही उफ-उफ सुनाई दे वे, तू ए नाल ते सुर्ख लपट नाल, ते तुटदे तारयां वरगियां चंगारियां नाल उतां उठ दी तिड़-तिड़ सूं-सूं उफ-उफ। पोन दी कंटी वजदिये, नंगी सडकते अपने पिछे तुरे ओंदे कदमा दी आवाज ओंदिये, ता लगतां विच पानी पर अनलगदाए। ते ओ आसपास गरजदे, गड़कदे, शुकरदे हडविच गिलियां लकड़ा वंगू, बे सहारा, तैरदियां तैरदियां डुबन लगदियांने, डुबदियां डुबदियां तैरन लगदियांने। ते तो आनू समझ नहीं आउंदी के एस सारे तुफान ते हडदे बावजूद, तुसी पाणी दे उत्ते तुर किस्त्रा रएयो, डुब क्यों नहीं रए। एक सो दो, एक दिन, राज हुने हुने क्लिनिक गहे सन, मैं बच्चयानू कोल बठाके उना दा होंबग करवारी सा, ते नाल नाल रात दी रोटी वास्ते मटर कडरी सा, वुआ खड़क्या, मेरी एक तड़कन रुप गई, ओही सी, अमर सिंग, दर्वाजे दे बार खड़ शोर पा रहा सी, मा, मा, बस एक मिंट वास्ते दर्वाजा खोल, मैं तेरे चरन छोड़े ने, फिर मैं मरन जा रहा, मेरे बुझे विच स्लीपिंग पिल्स ने, हुने फाकलाणियाने मैं सारिया, मैं होर बरधाश्त नहीं कर सकदा, मेरे प्रा, मेरे बच्चे पुखे ने, ते तू मेनू सहारा नहीं देंदी, मेरे नाल गल नहीं कर दी, मा, मेरा दुनिया विच कोई नहीं हो, बस एक मिनट चरम छोलन दे, मैं दर्वाजा नहीं खोल लिया, मेरे बच्चे आंदे मू डर नाल हिरासे गए, उन्हानों बुखल विच लपेट के मैं पिछले कमरे व जबा के उत्ते अपना जिसम टाल वंगों विचा दिन दाए, फेर अवाज आई, अच्छा, मैं ए आखरी प्रनाम लिखके बुए दे हेठों अंदर रेड रहां, मैं जा रहां, मैं उठके हौली जेही बारी दी चीत विच्चों वेख्या, ओ दर्वाजे दे सामने नहीं स मैं दर्वाजे दे हेठों वो रुक्का चुक्या, खोल लिया, पैंसल ना लिखे होई लफज, मा, आखरी बार तु मैंनो अपने चरण भी नहीं छोण दिते, कोई गल नहीं, अगले जनम मैं तेरा पुत्तर बढ़के जमांगा, ते तेरे कुणों बहुत सारा प्यार लव अलविदा, तेरा बेटा, अमर सिंग, कोई दो कंटे मगरों राज दा फोन आया, अमर सिंग आया सी कर, मैं हिचके चाई, पर की चारा सी, ओधा शोर किसे ना किसे गौंडी ने वी ते सुनिया ही होवेगा, ते विचारे डॉक्टर साहिब नो फोन कर दितता होवेगा, आय तो अनु, तो अनु के ने दस्या है, मेरी आवाज कंब रही सी, राज ने फोन बंद कर दितता, कुछ चिर बाद राज दा फेर फोन आया, अमर सिंग क्रिटिकल है, असल विचोदे कार्दिया ने उनु हस्पताल पुचाण विच बहुत देर कर दितती, तु जाना है राज दी आवाज विच ना हम दर्दी सी, ना अफसोस, आवाज विच कुछ भी नई सी, सिद्धी, स्पार्ट, आवाज जि में कोई कसाई दी दुकान ते जाके, उल्टे लटक दे बक्रियानू वेखे, पर्खे ते फेर कवे, ए उतली रान तोल दे, टुकडे छोटे छोटे करी, चंगी तेरा साफ करके ख्यालना दा एक बवंडर मेरे द्वाले चुल रहा सी, मैंनू लगा, राज मेरे लेई कोई खौफनाक जाल विचा रहे सन ओ ते पंजाव आरी, पांच सो वारी तमकियां दे चुका सी, के मरन लगा, सौखाय मरना, उन्हों नहीं पताओ दे छे बचे यतीन हो जानगे के ए तमकी देके आया, ए रुका अंदर रेड आया, ते राजने क्या होवे, बस उन्तु तमाशा वेख, की पता राजदे कैन ते ही उकार आया होवे, अग्गे वी ते एक वारी एसे तरह राजने खुद उन्हों कर पे, जैसी ते मैंनू फोन कर देता सी, के जे ओ आवे, ता मैं फोरण पुलिस नो फोन कर देया, पुलिस? पर क्यों? जे तो अनू वाकई अंदर दी है मेरे नाल, ते खुद क्यों नहीं कर आ जान दे, उन्हों बिठा के संजाओ? क्यों? तरस आ रहा यारते, आज एही तेरा इम्तिहाने, जे यो सब सच्चे जो तू केनी है, त पुलिस नो फोन कर, नहीं ते मैं एही समझाँगा के ओही सच बोल रहा है, ते तू फ्रेव कर रही है, ते ओह आ गया, राज़तों डर्देयां ते अपनी निर्दोष्ता साबत करन लेई वी शायद मैं पुलिस नो फोन कर देता, आंड गौांड विच तमाशा बणया, प पर ओ एक वाव रोला सी, जड़ा किसे वी गलते कायम ही नहीं सी रहनदा, कड़ी विच कुछ कहनदा, ते अगले पल मुक कर जानदा, मेरे सामने कुछ कहनदा, दोस्तां दे सामने कुछ होर कहनदा, शायद दो-तिन दिन जेल विच रहा, फिर जमानत हो गई, उन्हें कचै वरी जदो ओ उन्हों पड़का आके उकसा के कर पेज दे, सारे महले नू, सारे मरीजा नू, मसाले लाला के दास दे, ए तकलो हुन, अपनी अखी तकलो, मैं जड़ा इन्ने चिर्दर उन्दास हां के एस औरते दस यार में, एह हुन अपनी अखी वेखलो, एक कोदा यार श अचारियां मेरियां बच्चियां पीले, नीले, काशनी, सुहे, किरमची, काले तब्याजयां विच गवात जान्दे सन, गड मढ हो जान्दे सन, पमटा वंगू उडदे होये मेरे सिर्दे अंदर वड़ जान्दे सन, ते खोपरी दियां दिवारा नाल पटक पटक के, एक ही हो गया, पंजावरी, सौ वरी, पांज सौ वरीतम कियां दे दे के, के मैं मरन लगा, सच मुची मर गया हो, सिर्फ अपने दोस्ता सामने ए प्रूव करन लई, साबत करन लई के एस योग विच, ओदे नणों वड़ा कोई आशक ना जम्मे आए, ना जमनाए, के ओ रांजे दी, मिर्जे दी, मही वाल दी, बेवफा औरत वास्ते, एक एहो जई खुदगर्ज औरत वास्ते, तो अपने जिन्दगी गाल रहाएं, जिन्नों तेरी परवाई ने, पर फिकर ना कर, तेरी शहादत, तेरा जुनून एक दिन जरूर रंग लेओंगे, तेन्नों जे कुछ हो गया, ओही औरत गलियां संग सार कर देवेगी उधा, बड़ा दिलकश लग्या होएगा नजारा अमर सिंगनों, बड़ा ड्रोमाटिक, रोमैंटिक, मैलोड्रोमाटिक, उधे दोस्तांदा सारा गुरूप ही मैलोड्रोमाटिक सी, पामें एक बड़ा स्याना, दाना बीना कवी वी सी उन्विच, प लई मर क्या। एसी अजीत कौर दी आतमकथा कूडा कबाडा दी आडियो बुक दा सत्वा हिस्सा। इस तरह दी यां होर कहाणियां सोननली एस चैनल नू सब्सक्राइब करो। जेतो अनुवे काम पसान्द आया ते लाइक वी करना, शेर वी करना सारे अनू दसना।